पुरावल गंदी ने सीधा सीधा था कि हर्याना में इंडिया ब्लॉक साथ मिलके चुनाव लड़ेंगे तो उससे फायदा होगा हमें और इंडिया ब्लॉक के मतलब आम आधी पाटिक साथ बो लड़ना चाहते हैं देखें उनके इस कथन का मैं स्वागत करता हूँ जो हम लोगों का मोर्चा है निश्चित रूप से उनको हराना हमारी प्रात्मिकता है लेकिन कांग्रस को पता लग गया है कि वो जीतने वाली नहीं फिर से बीजेपी की सरकार आने वाली है इसलिए वो कह रहे हैं किसी से भी गढ़बंदन करो आम आदमी से भी कर पाटी से कर लो दिल्ली में जो है वो जगड़ा और हर्याना में जप्पी अभी जगड़े जप्पी वाली दोस्ती जो है वो कितने दिन चलेगी इसका अब अंदाज़ा असानी से जगा सब्सक्राइब दोस्तों नमस्कार मेरा नम संजे मग्गू है और मौझूद है देश रोजाना के डिश्टल मीडिया मंच पर आपके साथ मौझूद हूँ हर्याना विधान सभाज चुनाव के एक ऐसे मुद्दे और एक ऐसे मसले को लेकर जो इस समय सबकी जवान पर है आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताओं कि चुनाव और शादी यानि कि जो घरों में शादी समारों होते हैं वो दोनों में कई similarities हैं कई समानताई हैं एक समय था कि जब शादी विवाह के मौके पर रूठे हुए मनाई जाते थे आज भी है और वैसा ही कुछ चुनाव में है कि चुनाव क दौरान रूठे हुए मनाई जाते हैं अगर कई अपने पराय हो गए हो या कोई बिसर गए हो तो फिर उनको साथ लाया जाता है मान मनुहार होती है उनसे अपील की जाती है उनको पुराने उनके साथ जो पुराने संबंद होते हैं वो याद कराए जाते हैं और एक प्रका कह सकते हैं कि चुनाव के दौरान में कुछ रिष्टें जुड़ते हैं जो लिविन वाले होते हैं आजकर एक ऩ नाम है लिविन का और लिविन वाले होते हो समझोता तो यह होता है कि आप हमारी यहां करना हम आप की वहां करेंगे यानि कि अपने स्वार्थ पर जोड़ा हुआ समझोता हूँ, यही लिविन होता है, कि किसी स्वार्थ के लिए कोई व्यक्ति या कोई जोड़ा कठा हो रहा है, और यही चुनाओ में होता है, और दूसरा जो प्रेम विभा है, प्रेम विभा को आप यूं मानने कि चटपट ह ता आएक दम आपसे पता ही ने चलेगा आपको, अब प्रेम विभा के बात चल रही है, आझकल कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी की, अगर मैं दो लाइन में आपको ये कहूं, कि आपको हाथ पसंद है और कॉंग्रेस का साथ पसंद है, वो कॉंग्रेस जिसके बारे में यहां आ्मादमी पार्टी जब उत्पत्री हुई पैदा हुई आमादमी पार्टी का जन्म हुआ तो देश कॉंग्रेस के नेता थे बड़े चोटे तमाम सभी पर भरष्टाचार के और कई प्रकार के संगीन आरूप लगाए थे खेर होता भी है जब आदमी खुद राजनीती में आ रहा है तो दूसरे पर कीचड उचा लेगा तो ही उसकी कोई बात बनेगी आमादमी पार्टी के साथ में कॉंग्रेस का एक चुनावी गठवंदन हुआ एक गठवंदन तो आपको ध्यान होगा 2013 में हो गया था उस समय हुआ था जब दिल्ली में सरकार बनी थी दिल्ली में आमादमी पार्टी की और कॉंग्रेस की गठवंदन की सरकार बनी थी आमाद इसके साथ MLA थे, कॉंग्रेस के समर्थन से आमादमी पार्टी की सरकार बनी थी, उसके बाद में वो तमाम लानत कुनानत हो करके वो गठबंदन तूटा था और राहुल गांधी के सामने खड़े हुए थे आमादमी पार्टी के ततकाली नेता, आज के नहीं, उस समय के नेत साथे कुमार विश्वास, चुनाव लड़ने राहुल गांधी के सामने पहुँचे थे लोकसभा का, खेर वो पुरानी बाते हो गई, अब बात आज की, लोकसभा चुनाव के अंदर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस का गठबंदन हुआ, हर्याना में हुआ, दिल्ली मे जीरो पर आउट हुए, हर्याना में जो गठबंदन हुआ, उसमें एक सीट पर आमादमी पार्टी लड़ी, और 9 पर कॉंग्रेस लड़ी, कॉंग्रेस को 5 सीटे मिल गई, और आमादमी पार्टी अपनी एक सीट को हार गई, अब विधान सभा चुनाव है, विधान सभा च के शुरू में कि जो लिविन वाले और प्रेम विवा वाले जो समझोते होते हैं, वो एका एक होते हैं, कल सीट की बैठक हो रही थी, राहूल गांदी सीट की बैठक में थेक शिगूफा छेट दिया उन्होंने, और बोल दिया कि आमादमी पार्टी से गठबंदन करें तो जवाब में आज संजे सिंग जो आमादमी पार्टी के राज्यसवा सदस्य हैं, संजे सिंग ने भी कह दिया कि अगर कॉंग्रेस ने ऐसा प्रस्ताव दिया है तो ये काबिले स्वागत है, स्वागत के लायक है, यानि कि दोनों के लिए जो रिष्टे में बरफ जमी होई थी वो फिर पिखलनी शुरू हो गई इधर प्रपोज किया कॉंग्रेस ने राहूल गांदी ने और उस प्रपोजल को एक आएक स्विकार भी कर लिया कह दिया संजे सिंग ने अगर ऐसा है तो हमें में वंजूर है देखें उनके इस कथन का मैं स्वागत करता हूँ और निश्चित रूप से भारती जनता पार्टी को हराना हम सब की प्रात्मिकता है उनकी नफरत की राजनीती उनकी जन विरोधी और किसान विरोधी राजनीती नौजमानों के खिलाफ उनकी राजनीती को महंगाई के खिलाफ जो हम लोगों का मोर्चा है निश्चित रूप से उनको हराना हमारी प्रात्मिकता है लेकिन इसके बारे में आधिकारिक रूप से जो हमारे प्रभारी हैं हरियाना के संदीप पाठक जी और सुसील गुपता जी वो लोग इसके बारे में अंतिम फैसला बाचीत करके और इसकी सूचना केजरीवाल को देंगे और उससाब से लेने लिए मैंने कहा कि आपने उनके वक्तब का जिक्र किया लेकिन इसके बारे में कोई भी फैसला जो हमारे हरियाना का संदीप का काम और चुनाओ का काम जो लोग देख रहे हैं वो केजरीवाल जी की सामती से लेंगे संदीप पार्ठक जी देख रहे हैं इसके लामा पार्टी के रास्टी अध्यक्ष हैं तो पार्टी में का नेड़ने लेने के एक प्रकिरिया है और इधर इनके बीच में आ गए भारती जन्ता पार्टी के परवक्ता बीचे पी के परवक्ता हलांकि आजकल वो मेंस्ट्रीम में नहीं है कभी कभी दिखते हैं स्क्रीन पर आज उन्होंने कहा कि क्योंकि कॉंग्रेस को दिख रहा है कि हमारी सरकार नहीं आ रही इसलिए साथ जुड़ रहे हैं खेर अब बात दोस्तों यह आ जाती है कि एक आएक जिन दौनों पार्टियों में यह चल रहा था चुनाव से पहले दौनों पार्टियां रेलिया कर रहे थे दौनों पार्टियां एक दूसरे पर आरोब भी लगा रहे हैं आपको मैं ध्यान दिलाता चलू बुपेंदर सिंग उड़ा पूसते थे कौन अनुराग धांडा और अनुराग धांडा जो आम आदनी पार्टिय के बड़े नेता है वो तमाम प्रकार के लांचन को लांचन लगा रहे थे कॉंग्रेस पार्टियों लेकिन अब कल बात चल क्या होगी गठवंदन किस प्रकार से होगा कितनी सीटों पर समझोता होगा क्योंकि हर्याणा में दो गठवंदन तो हो चुके हैं एक गठवंदन हो चुका है इंडियन नेशनल लोगदल और भहुजन समाज पार्टी का जब यह गठवंदन हुआ था तो उस समय इन्यलों के सुप्रीमो अभय सिंग चोटाला ने कहा था कि हर्याना में तीसरा मोर्चा बनाएंगे तीसरे मोर्चे में आमादमी पार्टी को भी लेंगे यह बात भी चली थी लेकिन वो बात हो ना सकी अभी हाल ही में दुश्यन चोटाला का गठवंदन हुआ और दुश्यन चोटा के नेता हैं चंदर शेखराजाद रावन के नाम से फेमस हैं जब इनका गठवंदन हुआ तो इन्हों ने भी कहा कि तीसरा मोर्चा हम बनेंगे अब इधर आमादमी पार्टी ने इन दौनों मोर्चों की तरफ बढ़ने की बजाए अगर कॉंग्रेस ने हाथ बढ़ाया त सीटों के हिसाब से 10 लोग सभा की सीटें हैं अगर इसको डिवाइड करें तो एक लोग सभा में नौव विधान सभा की सीटें आती हैं अभी जब गठवंदन की साम बात सामने आई तो कॉंग्रेस की तरफ से एक बात चली कि कॉंग्रेस आमादमी पार्टी को 3-4 सीट दे सकती है और 3-4 सीट पर आमादमी पार्टी मानेगी नहीं कॉंग्रेस के एक नेता से मेरी बात भी हो रही थी प्रदेश लेवल के नेता हैं वो कह रहे थे कि ये समझोता जो है जिस आधार पर लोकसभा का समझोता हुआ था उसी आधार पर हो सकता है यानि कि एक लोकसभा दी थी कॉंग्रेस ने आमादमी पार्टी को कुरुक्षेत्र की लोकसभा और कुरुक्षेत्र लोकसभा के अंदर 9 विधान सभा हैं इस लिहा सीटें कॉंग्रेस लड़े और दस परसेंट से नौ सीटें आम आदमी पार्टी को मिले अब बात यह आ जाएगी आखिर इस गठवंदन की जो राहूल गांधी ने कहा वो दरकार क्यों पड़ी मैं आपको बताता चलू कि चंडीगड के नगर निगम के चुनाव में समझोता हुआ था कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का और उस समझोते से कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी को यह मिला कि उनका मेयर बन गया जो मेयर बना वो आमादमी पार्टी का बना और वो समझोते में हुआ चुनाव जो हरियाना के अंदर हुआ था आमादमी पार्टी जो कहीं टिक नहीं रही थी उसको कुरक्षेत्र की लोगसभा में भले ही सुशील गुपता चुनाव तो हर गई लेकिन वोटों का एक जखीरा मिला और तीन विधानसवा सीटों में आमादमी पार्टी आगे रही अगर मैं पंजाब की बात करूँ तो पंजाब में मनीश तिवारी सांसद बन गए कॉंग्रेस के और उसके पीछे भी आमादमी पार्टी का सहयोग जरूर रहा अगर पंजाब में गठबंदन नहीं हुआ तो पंजाब में ठीक है कॉंग्रेस का जोगार तो सही बन गया साथ एमपी बन गए तीरा में से लेकिन आमादमी पार्टी को नुकसान भी कह सकते हैं वहांके तीन सांसत रह गए उनके इस सब लिहाज को देखते हुए लगता है कि ये जो समझोते वाली बात चल रही है ये बड़ी गंभीरता से चल रही है अगर आप माने तो ये समझोते की बात रहुल गंधी ने केवल हावा में तीर नहीं चलाया होगा जब उन्होंने अपने नेता से कह भी दिया कि आप इनसे बातचीत कीजिए देखिए और कॉंग्रेस के नेताओं से बातचीत कीजिए तो मैं आपको बता दूँ कि कॉंग्रेस के नेताओं में तो ज़राहुल गंधी कह देंगे वही सही होगा बले ही उड़ा साब कितना ही कहें कि हम अकेले लड़ने में सक्षम है लोगसभा चुनाव से पहले भी कहते थे उड़ा साब तो इसके बाबजूद गटबंदन हुआ चौदरी विरंदर सिंग डूमर खाने तो कह दिया है कि जो पार्टी हाई कमान फैसला करेगा वो हम मानेंगे होता भी यही है बड़े राजनितिक पार्टी यहां हो या छोटी एक पुरानी काहवत है कि सारी बात सिर्माते पतनाला वही गिरेगा यानि कि जो पार्टी के नेता कह देंगे वही होगा वो अपने तमाम किंतु परंतु इफबट लगा दें लेकिन पार्टी आला कमान जो कहेगा वो मानने होगा इधर आमादमी पार्टी कह रही है कि अर्विंद केजरिवाल जो फैसला करेंगे वो तै होगा इधर कॉंग्रेस से राहूल गांदी ने बात चला दी समझोते की वैसे अगर मैं आपसे पूछू तो आपको क्या लगता है कि क्या हरियाना में ये समझोता अगर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच होता है तो क्या ये सत्ता के नस्दीक रहेगा आपको क्या लगता है कि क्या इस समझोता होने से यानि कि आप और कॉंग्रेस का समझोता होने से भारती जंता पार्टी के लिए और भी परिशानी बड़ी हो सकती है और आपको क्या लगता है कि ये जो चुनावी गठबंदन होते हैं ये कितने कारगर साबित हो सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं जुड़े नहें हमारे साथ देखते रहें देश रोजाना हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की नॉटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन ज़रूर बाएं अगर आप ये वीडियो फिस्बुक या इंस्ट्रेग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें